हेलो एवरीवन, आप सभी का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ cabbage wadi, यानी कि पत्ता गोभी वड़ी। ये एक महाराष्ट्रियन snacks होता है, यानी कि महाराष्ट्रियन नाश्ता। इसको बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है। इसमें तेल भी बहुत कम लगता है और ये healthy भी होता है। मैंने पत्ता गोभी और धनिया पत्ता को चॉपर में अच्छी तरह से चॉप कर लिया है और साथ ही उसमें अदरक और लहसुन को भी पीस लिया है। अब हम इसमें राइस फ्लोर डालेंगे। अब नमक डालेंगे, लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, हल्दी पाउडर भी डाल देंगे। अब हम इसमें थोड़ा सा कच्चा तिल डालेंगे। अब बेसन डालेंगे। अब हम इसमें थोड़ा सा नींबू का रस डालेंगे। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए थिक बैटर बनाएँगे। एक साथ ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे, नहीं तो ये बैटर थिन हो जाएगा। अच्छी तरह से सारी चीज़ों को मिलाते हुए थिक बैटर बनाना है। इस तरह का थिक बैटर बनाना है हमें। अब हम एक प्लेट में थोड़ा सा तेल लगा देंगे। अब प्लेट में हम बेसन के इस मिक्सचर को डाल देंगे धीरे धीरे अच्छी तरह से।
अब हम इसको स्टीम में पकाएँगे। मैं इसको स्टीम करने के लिए राइस कुकर यूज़ कर रही हूँ। राइस कुकर में सबसे पहले हम पानी गर्म होने के लिए रखेंगे, फिर स्टीमर वाला ढक्कन रख देंगे। जब पानी अच्छी तरह से गर्म हो जाए तब हम उसमें बेसन के मिक्सचर वाला प्लेट रख देंगे। उसको अच्छी तरह से पक जाने तक पकाएँगे। ये देखिए, बेसन का मिक्सचर हमारा अच्छी तरह से पक गया है। अब हम इसको चाकू से कट कर लेंगे। इस तरह से कट कर लेंगे। आप चाहें तो इसको माइक्रोवेव में भी पका सकते हैं या फिर प्रेशर कुकर में भी पका सकते हैं। ध्यान रहे कि प्रेशर कुकर में सीटी ना लगाएँ। इस तरह से कट कर लेंगे। अब धीरे धीरे नाइफ से हम वड़ी के टुकड़े को निकालेंगे इस तरह से। ये देखिए, वड़ी बिल्कुल अच्छी तरह से स्टीम हो चुका है, अच्छी तरह से पक चुका है ये। अब हम इसको डीप फ्राई या फिर शैलो फ्राई कर सकते हैं। बाकी के बड़ियों को भी हम धीरे धीरे नाइफ से अच्छी तरह से निकाल लेंगे। अभी ये हल्का गर्म है तो टूट सकता है, तो इसलिए हम इसको पूरी तरह से ठंडा होने देंगे। फिर हम इसको प्लेट से निकाल लेंगे, फिर फ्राई करेंगे। एक फ्राइंग पैन को गर्म होने के लिए रखेंगे। फ्राइंग पैन जब गर्म हो जाए तो हम उसमें ऑयल डालेंगे। आप बटर भी यूज़ कर सकते हैं। ऑयल गर्म होने के बाद हम उसमें एक एक करके वड़ियाँ डालेंगे, इस तरह से धीरे धीरे। इसको हम दो मिनट तक एक साइड से मीडियम हीट पे पकाएँगे। उसके बाद हम इसको धीरे धीरे टर्न करेंगे। हीट ज़्यादा ना रखें, नहीं तो ये जल जाएगा बहुत जल्दी।
अब हम इसको दूसरे साइड से भी एक से दो मिनट तक पकाएँगे। आप चाहें तो ऊपर से थोड़ा सा कच्चा तिल डाल सकते हैं इस तरह से। cabbage wadi यानी कि पत्ता गोभी की बड़ी हमारी रेडी है सर्व करने के लिए। आप इसको हरी चटनी और टोमेटो सॉस के साथ सर्व कर सकते हैं। ये पत्ता गोभी की वड़ी खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी है। आप इसको ज़रूर एक बार ट्राई करें। अगर आपको मेरी डिश पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much.